शुरू कर दें? ठीक, खोले क्या? नमस्कार, आपका स्वागत है अनअकैडमी के स्टूडियो प्रभाव में। मैं Rajnish Raj आपको मॉडर्न इंडिया के 8वीं क्लास की ओर ले चलता हूं। मैं लगभग 17 वर्षों से हिस्ट्री ऑप्शनल और जनरल स्टडीज के लिए पढ़ाई करा रहा हूं। इसके अलावे मैं पॉलिटी, एथिक्स एंड करंट के इशूज भी डिस्कस करता हूं। अनअकैडमी के इस एडुकेटर्स क्लब के बारे में आप ये जानिए कि यहाँ पर हिंदुस्तान के टैलेंटेड और एक्सपीरियंस 77 से ज़्यादा एडुकेटर्स जुड़े हुए हैं जो अपनी सर्विसेज आपको उपलब्ध करवाते हैं और इनमें से किसी के भी सर्विस को आप अवेल कर सकते हैं अपने एक सब्सक्रिप्शन के आधार पर, जिसका शुल्क 40,000 रुपया एक साल के लिए है। इस एक साल के शुल्क के अंदर आपने यदि इस कोड से यह शुल्क लिया है या यह सब्सक्रिप्शन लिया है तो आपको 10% की छूट मिल जाएगी, यानी कि 36,000 हो जाएगा आपका शुल्क। यदि आपने 2 साल के लिए इस कोर्स को सब्सक्राइब किया है और RK life के कोड के माध्यम से किया है तो अकॉर्डिंगली शुल्क 64,000 एंड RK life के रास्ते करने के ऊपर 10% की छूट के रास्ते 57,600। अब आप इस तरह से सब्सक्रिप्शन कर सकते हैं। इसके आगे हम लोग अपने क्लास की ओर चलते हैं। मॉडर्न इंडिया पीटी, इस पीटी के क्लास के बारे में आपको बुनियादी बात यह समझ के चलना है कि this is not suppose to be as interesting as the mains can be. मुख्य परीक्षा की तरह यह बहुत रोचक नहीं हो सकता, अन्यथा इसकी लंबाई बहुत ज्यादा हो जाएगी। आपको इसे एक दवाई की तरह पीना पड़ता है कई बार। हाँ, ये बात हमें ध्यान में रखना चाहिए कि दवाई ऐसी हो जो बीमारी ठीक कर दे। इस एंगल पे चलकर देखिएगा कि अभी तक हमने जितनी पढ़ाई किया है उस पढ़ाई में एक बात मात्र ध्यान में हमने रखा है, वो ये कि बगुले को मछली दिखाई देनी चाहिए, आंखें उस पर टिकी रहे, जहां मछली नजर आएगी वहां मछली पकड़ लेंगे। यदि हम बको ध्यानम वाली शैली में अपने अनुभव के आधार पर कॉन्सेंट्रेटेड होकर एग्जाम के ओरिएंटेशन के साथ पढ़ाई करते हैं क्वेश्चंस की समझ डेवलप कर लेते हैं, चीजों को रिवाइज करते रहते हैं, कंसोलिडेटेड कॉम्पैक्ट तैयारी करते हैं, तो पीटी हमारी क्षमता से बाहर नहीं है। इसी एंगल पे हम आज के क्लास के अंतर्गत कौन सा टॉपिक कवर करने जा रहे हैं, सबसे पहले उसे लिखते हैं। Governor General के अंतर्गत लॉर्ड कैनिंग, बस कल की चर्चा के अंतर्गत ये छूट गए थे, थोड़ी सी चर्चा इनके बारे में। फिर 1858 का एक्ट, 1861 का एक्ट, इसके बाद Governor General में एक और Governor General जिनकी चर्चा मैं पीछे कर ही चुका हूं, लॉरेंस। इसके बाद के गवर्नर जनरलों की चर्चा अभी मैं रोक दूंगा, उनकी बारी बाद में आएगी, जिसके तहत लिटन, रिपन, कर्जन ऐसे लोगों को हम लोग अलग से पढ़ेंगे, अभी उनकी बारी नहीं आई है। इनके पश्चात हम लोग चलेंगे एक खास टॉपिक की ओर, वह है Administration की व्यवस्था का विकास। ओवरऑल ब्रिटिश शासन में Administration की व्यवस्था का विकास कैसे हुआ, पहले हम इसे देख लेते हैं। ये बेसिकली बिखरी हुई बातें हैं जिसे विद्यार्थियों को एक जगह कंसोलिडेट कर लेना चाहिए, क्योंकि इनसे प्रश्न प्रायः आता है और हम सिर्फ और सिर्फ लोकप्रिय प्रचलित तथ्यों को पढ़ते रहते हैं, इसीलिए प्रश्न में हमसे धोखा हो जाता है। यह हमारा आज कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद हम लोग आगे मुड़ेंगे अगले क्लास के दौरान ब्रिटिश शासन के दौरान अपनाई गई इकोनॉमिक पॉलिसी और उस पॉलिसी से जुड़े हुए परिणाम की ओर, उसके पश्चात समाज सुधार, उसके बाद विद्रोह और राष्ट्रीय आंदोलन की ओर। क्रम हमारा यही रहेगा। अब यहां देखते हैं हम लोग कि कैनिंग का बस इस बात को लेकर उल्लेख होगा कि 1857 ईस्वी में जब विद्रोह हुआ था तो उस समय हिंदुस्तान का Governor General लॉर्ड कैनिंग था। वही कैनिंग 57 के विद्रोह की समाप्ति के बाद ईस्ट इंडिया कंपनी की सत्ता के समाप्ति के पश्चात भी भारत का Governor General बना रहा और जब 1857 के विद्रोह के पश्चात 58 में ईस्ट इंडिया कंपनी की सत्ता समाप्त कर दी गई और सत्ता सीधे ब्रिटिश गवर्नमेंट के हाथ में चली गई, तो ऑफिशियली भारत इंग्लैंड के शासन के अधीन आया। इंग्लैंड के शासन का वैधानिक मुखिया वहां का राजा या वहां की रानी है, यानी कि क्राउन है, और उसके प्रतिनिधि को ऑफिशियली वाइसराय कहा जाता है। तो पहली बार भारत का Governor General अब वाइसराय भी कहलाने लगा। उनका काम वही है जो Governor General वाला था, लेकिन पहले वो एक व्यापारिक कंपनी के रिप्रेजेंटेटिव की हैसियत से हिंदुस्तान में थे और अब ये ऑफिशियली इंग्लैंड की सरकार के रिप्रेजेंटेटिव हैं, इसलिए ये अपने को वाइसराय भी कहते हैं। तो who was the first viceroy? Lord Canning. And who was the last? Lord Mountbatten. Lord Mountbatten was the last viceroy. याद रखिएगा, लॉर्ड माउंटबेटन अंतिम वाइसराय थे, अंतिम Governor General नहीं थे। उनके बाद भी कुछ समय के लिए Governor General एक भारतीय बने थे, एक ही भारतीय जो Governor General बने हैं वह C Rajagopalachari. C Rajagopalachari governor general बने थे, वाइसराय नहीं, क्योंकि तब हिंदुस्तान आजाद हो चुका था और वो भारत के अंदर शासन के प्रधान थे। तो याद रहे कि पहला वाइसराय कौन? तो लॉर्ड कैनिंग। अब इसके बाद हम लोग देखेंगे कि लॉर्ड कैनिंग को लेकर एक और चर्चा होती है, वो ये कि लॉर्ड कैनिंग ने 57 के विद्रोह के दमन के दौरान ब्रिटिश अधिकारियों के द्वारा दिखाई गई निष्ठुरता और कठोरता से अलग सरकार को यह सुझाव दिया था कि यदि हमने बेहद इनह्यूमन ट्रीटमेंट किया भारतीयों के साथ, तो भारतीय लोगों के मन में सरकार की एक गलत छवि बनेगी जो दीर्घकाल तक हिंदुस्तान में सरकार को लोगों के बीच में एक्सेप्टेबल बनने नहीं देगी। कई सारे अधिकारी जो चाहते थे कि भारतीयों से बदला लिया जाए, वो इसे मजाक का पात्र बनाते थे और दयालु कैनिंग कहते थे। मैं कहानी जो सुना रहा हूं उसके पीछे का मंतव्य यह है कि ऑप्शन में एक लाइन डाल देंगे कि लॉर्ड कैनिंग ने सरकार से यह अनुशंसा किया था कि 57 के विद्रोह में शामिल लोगों ने जो कठोरता बरती है अंग्रेजों के प्रति, उसके प्रति प्रतिशोधात्मक रवैया अपनाते हुए कठोर कार्रवाई की जाए। No, he was not in that favour.
दूसरा पॉइंट, 57 के विद्रोह के कारणों में एक कारण यह भी बताया जाता है कि लॉर्ड डलहौजी ने जिस तरीके से आक्रामक तरीके से विलय की नीति अपनाया, व्यपगत के तहत कई सारे राज्यों का विलय कर लिया, कुशासन का आरोप लगा के अवध का विलय कर लिया, इससे राजा नाराज हुए थे। उन नाराज राजाओं ने इस विद्रोह में भागीदारी किया था। लॉर्ड कैनिंग ने ब्रिटिश सरकार को यह कहा कि यदि आप राजाओं की नाराजगी को इसी तरीके से बढ़ाते रहेंगे, ये राजा बड़ी संख्या में यदि विद्रोही हो जाएंगे तो हिंदुस्तान में ब्रिटिश सत्ता का टिकना मुश्किल है। 57 के विद्रोह में खैर इस बात का उन्होंने मनाया कि बहुत सारे राजा इस विद्रोह से अलग रहे, क्योंकि अभी वह हमारी नीति के कारण डायरेक्टली अफेक्टेड नहीं हुए। उनका कहना था कि बाढ़ के समय में वो बांध की तरह काम आए। यदि हमने उनके प्रति आक्रामक रवैया अपनाना जारी रखा, उनके राज्यों का विलय करना जारी रखा, तो हो सकता है कि वह बांध की तरह काम ना आए, बल्कि वो खुद बाढ़ के साथ जुड़ जाएं और ज्यादा प्रचंड कर दें बाढ़ को, और फिर उस बाढ़ के बहाव में तो हमारा साम्राज्य ही बह जाएगा। कैनिंग के सुझाव पर ब्रिटिश गवर्नमेंट ने भारतीय रियासतों को लेकर अपनी नीति में परिवर्तन कर लिया। उसी परिवर्तित नीति के तहत यह तय हुआ कि भारत के जितने भी राजा हैं अपने अपने रियासतों में, वो ब्रिटिश सत्ता के अधीनस्थ बनकर शासन चलाते रहेंगे, शासन चलाते रहेंगे हमारे अधीनस्थ बनकर। रक्षा, विदेश और संचार जैसे विभाग सामान्यतया अंग्रेजों के हाथ में थे। हालांकि अलग अलग राजाओं से अलग अलग संधियां की गई थी, तो कौन से राजा के साथ में कौन सी संधि की गई थी इसके डिटेल में जाना आपके लिए कतई रिक्वायर्ड नहीं है। एक सामान्य समझ बनाइए कि रक्षा, विदेश और संचार विभाग केंद्र के यानी कि ब्रिटिश गवर्नमेंट के हाथ में आ गए और शेष सारे विभाग उन्होंने रियासत के राजाओं के हाथ सौंप दिया और कहा कि इनका प्रशासकीय प्रबंधन आप खुद देख लो। अब अगला मुद्दा यह है कि इस प्रशासकीय प्रबंधन के अतिरिक्त उसमें यह बात कही गई कि आपके आंतरिक मामले में भी हम दखलंदाजी नहीं करेंगे, आप देखो अपने से शासन चलाओ और आपका विलय भी नहीं करेंगे, आश्वस्त रहो।
विलय नहीं करेंगे, डलहौजी ने विलय करने की नीति अपनाया था, इन्होंने कहा आगे विलय नहीं करेंगे, दखलंदाजी नहीं करेंगे, ये दो आश्वासन दिया। किंतु यहां पर रिमार्केबल बात यह है कि जानबूझकर एग्जामिनर आपको कंफ्यूज करेगा। ब्रिटिश सरकार ने यह कह दिया कि विलय करने का अधिकार अब हमारे पास नहीं है, या आपके अंदर दखलंदाजी करने का अधिकार हमारे पास नहीं है, ऐसी कोई बात नहीं है। ब्रिटिश सरकार ने कहा था कि आप हमारे अधीनस्थ हो, विलय कर सकते हैं लेकिन करेंगे नहीं, दखलंदाजी दे सकते हैं, निर्देश दे सकते हैं लेकिन देंगे नहीं। इस शब्द पर ध्यान रखिएगा, अथॉरिटी, सोवरेनिटी, पैरामाउंटसी, माने परमोच्चता, सर्वोच्चता, संप्रभुता अंग्रेजों के हाथ में है। विलय नहीं करेंगे ये नीति है, ये अंग्रेजों के अधिकार की सीमा नहीं है। राज चलाना भारतीय रजवाड़ों के लिए एक अपॉर्चुनिटी है, राइट नहीं है, राइट। सो लॉर्ड कैनिंग के बारे में बस इतनी ही बातें। इस तरीके से हम मोटे तौर पर यह समझ सकते हैं कि एक तो 1800 लॉर्ड कैनिंग 1857 के दौर में Governor General, दूसरा फर्स्ट वाइसराय, तीसरा दयावान कैनिंग का टाइटल दयावान कैनिंग, उसके बाद रियासतों के प्रति सुझाव, और इस सुझाव के आधार पर ही ब्रिटिश सरकार ने जो पॉलिसी अख्तियार किया वो क्या है? तो ब्रिटिश सरकार की पॉलिसी थी अधीनस्थ संघ की नीति। अधीनस्थ संघ की नीति, आप हमारे अधीन रहिएगा, हम आपके मामले में दखलंदाजी नहीं करेंगे। इसी को अधीनस्थ संघ की नीति कहते हैं। यह नीति चलती रहती है 1935 तक। इस क्रम में आपको एक छोटी सी समझदारी दे देता हूं कि हिंदुस्तान में रियासती राजाओं के साथ में ब्रिटिश सरकार की पॉलिसी के विभिन्न चरण क्या रहे। विभिन्न चरणों में सबसे पहला चरण यह है कि वो मुगल एम्परर के अधीन थे। पहला चरण तो यही है, 1765 के द्वैध शासन के रास्ते से ही इन्होंने अपने को मुगल शासन के अधीन एक राज्य के रूप में डेवलप करने का प्रयास किया। दूसरा चरण आता है 1813 और 23 के दौरान, जब लॉर्ड हेस्टिंग्स ने भारत के रियासती राजाओं को कह दिया कि अब आप हमारे सबऑर्डिनेट हैं। इसके पहले वो सहायक संधि के माध्यम से इनके साथ संधिबद्ध जरूर थे, लेकिन वैधानिक रूप से स्वतंत्र थे, और मुगलों से इन्होंने मिलने से मना कर दिया था। फिर तीसरा चरण कौन सा आया? जबकि एमहर्स्ट ने मुलाकात किया था मुगल बादशाह से बराबरी के दर्जे पर। चौथा स्टेज आता है लॉर्ड डलहौजी के समय में। डलहौजी ने क्या किया? नंबर एक की भारत के रियासती राजाओं को यह कह दिया कि आप हमारे अधीनस्थ थे तो अब आपका हम विलय करेंगे। दो तरीके से विलय किया था, कहानी मैं बता चुका हूं। मुगलों को क्या कहा? जिन मुगलों को पहले वो एक सांकेतिक प्रभु बनाकर रखे थे, उनसे 13 के बाद मिलने को अवॉइड करने लगे। मिले भी तो एमहर्स्ट के काल में बराबरी से मिले, और अब उन मुगलों को वो खत्म करना चाहता था। उसने ये कह दिया कि मुगल अब लाल किला भी छोड़ दें और चले जाएं कुतुब के इलाके में हमारे द्वारा दिए गए बसाव क्षेत्र में रहने के लिए। लाल किला सत्ता का प्रतीक था, उस प्रतीक को वो अब जिंदा नहीं रखने देना चाहता था, कि उसे पता था कि हिंदुस्तान में कल को कोई भी विरोधी ग्रुप यदि खड़ा होगा तो हो सकता है कि इसी मुगल बादशाह के नेतृत्व में एकीकृत होने की कोशिश करे। इस प्रतीक को वो मारना चाहता था। और इसके बाद यह भी कह दिया गया था कि मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर वह अंतिम व्यक्ति है कि जो बादशाह का टाइटल लेगा, उपाधि लेगा। आपके बेटे इसके बाद बादशाह की उपाधि नहीं लेंगे। समझ सकते हैं कि कैसे वह इनकी हत्या किए बगैर इनके राजवंश की हत्या करना चाहता था। वंश जारी रहेगा, राजवंश खत्म हो जाएगा, यही इनकी नीति थी।
अब उसी बहादुर शाह जफर ने 57 के विद्रोह में भागीदारी किया, नेतृत्व की भूमिका निभाया, विद्रोह का दमन हुआ, बहादुर शाह जफर की गिरफ्तारी हुई हुमायूं के मकबरे में और बहादुर शाह जफर को भारत से देश निकाला दे दिया गया रंगून में, वहां उनकी मृत्यु हो गई है। बड़े उदास रहे हैं अपने जीवन के अंतिम दौर में, क्योंकि उन्हें इस बात की चिंता है कि हमको हमारे वतन में 2 गज जमीन भी न मिली। कितना बदनसीब है जफर, वो लिखते हैं कि 2 गज जमीन न मिली कुएं यार में। तो बहादुर शाह जफर की कहानी खत्म हो जाती है और वहीं मुगल वंश का भी, राजवंश का भी अंत हो जाता है। कुल मिलाकर वैसे तो अंत नहीं हुआ जैसा कि डलहौजी चाहता था, लेकिन विद्रोह में भागीदारी के बाद में दंड पाकर मुगल की अंतिम गति हो गई। खैर, हम लॉर्ड कैनिंग के बारे में इतनी चर्चा ही पर्याप्त करेंगे, पर्याप्त मानेंगे। अब हम लोगों को आगे बढ़ना है। लॉर्ड कैनिंग के पश्चात छोटी सी जानकारी लॉरेंस के बारे में। लॉरेंस ने क्या किया? तो लॉरेंस का काम बस इतना ही है कि उसने अफगानिस्तान को लेकर दक्ष निष्क्रियता की नीति अपनाया था, जो मैं ऑलरेडी आपको पढ़ा चुका हूं। इसलिए इस विषय को मैं सिर्फ रिवाइज करने के लिए उठा कर लाया था, हम इसे पढ़ेंगे नहीं। लॉरेंस के आगे की किसी भी Governor General की कहानी आज हम नहीं करेंगे, ये मैं आपको पीछे बता चुका हूं। तो लॉरेंस से आगे अब हम क्या देखेंगे? 1858, कुछ नया नहीं आना है। 1858 में इंग्लैंड की महारानी विक्टोरिया ने अपनी ओर से एक उद्घोषणा जारी किया, जिसके तहत यह बात स्पष्ट कर दी गई कि नंबर 1, ईस्ट इंडिया कंपनी की सत्ता समाप्त होती है, भारत की सत्ता आ गई अब क्राउन के अधीन। नंबर 2, भारत की सत्ता क्राउन के अधीन आ गई तो भारत की जो सरकार है, नई सरकार, वह पुरानी सरकार माने ईस्ट इंडिया कंपनी की सरकार की सभी संधियों का सम्मान करेगी। नंबर 3, ईस्ट इंडिया कंपनी की सरकार जिस जिस तरह के ऋण ली हुई थी भारत के शासन को संचालित करने के लिए, उन सभी ऋणों का भुगतान करेगी। नंबर 4, उन्होंने यह कहा कि हम हिंदुस्तान की अपनी प्रजा के साथ कोई भेदभाव नहीं बरतेंगे। ये सब बस कहने की अच्छी अच्छी बातें थी, लेकिन यह बात कही गई थी पीटी के एग्जाम में, यह महत्वपूर्ण होता है। इसके बाद महारानी विक्टोरिया की कहानी आगे खत्म हो जाती है। हम ये देखते हैं कि हिंदुस्तान के शासन का स्ट्रक्चर क्या हो गया। स्ट्रक्चर ये हुआ कि Governor General वाइसराय हुआ, तो Governor General तो बना ही रहा, बस वाइसराय कहा जाने लगा, एक एडिशनल बात हो गई। कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स जो ईस्ट इंडिया कंपनी की ओर से बने हुए थे, शेयर होल्डर्स के इलेक्शन के माध्यम से जो अस्तित्व में आए थे, ये खत्म हो गए। बोर्ड ऑफ कंट्रोल खत्म हो गया। आपको यह समझना है कि बोर्ड ऑफ कंट्रोल तो बना ही था इनके ऊपर नियंत्रण रखने के लिए, यह सरकार की ओर से कंपनी पर नियंत्रण रखने के लिए बनाया गया एक बॉडी था। जब सरकार ही के हाथ में शासन आ गया तो सरकार अपने ही ऊपर कंट्रोल रखने वाला बोर्ड क्यों रखेगी? तो जैसे ही कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स की सत्ता समाप्त हुई, वैसे ही बोर्ड ऑफ कंट्रोल अप्रासंगिक हो जाता है और वो खत्म हो जाता है। तब इंग्लैंड में क्या पोजीशन है भारतीय शासन का? कौन है हेड ऑफ the state, अंतिम अथॉरिटी? किंग। इसीलिए कहते हैं सत्ता क्राउन के पास चली गई। लेकिन किंग वहां ऑफिशियली भले ही अंतिम पदधारी है, लेकिन प्रैक्टिकली डिफैक्टो असल सत्ता किसके हाथ में है? तो संसद के हाथ में। कहते हैं कि इंग्लैंड की संसद इतनी शक्तिशाली है कि उसके अधिकार और शक्ति की सिर्फ एक सीमा है कि वह स्त्री को पुरुष नहीं बना सकती। तो इतनी शक्ति से संपन्न संसद के हाथ में भारत की सरकार की शक्ति चली गई, पार्लियामेंट के हाथ में। पार्लियामेंट में बहुमत के आधार पर, हाउस ऑफ कॉमन्स के बहुमत के आधार पर वह बनती है गवर्नमेंट, जिसे हम काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स कह सकते हैं, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स कह सकते हैं। काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स का ही एक मेंबर होता है सेक्रेटरी ऑफ इंडिया, जिसे आप हिंदी में भारत सचिव कहते हैं, भारत सचिव। आपने सुना होगा कुछ अधिनियमों के बारे में, मॉर्ले मिंटो अधिनियम, मोंटेग्यू चेम्सफोर्ड अधिनियम। तो मॉर्ले कौन था? भारत का सचिव, Minto governor general. Montagu Chelmsford में मोंटेग्यू कौन था? भारत का सचिव, और चेम्सफोर्ड भारत का Governor General. भारत सचिव का मतलब क्या? हिंदुस्तान में सचिव का मतलब समझा जाता है ब्यूरोक्रेटिक ऑफिसर, लेकिन इंग्लैंड में बेसिकली वो मिनिस्टर है। भारत सचिव मतलब भारत के मामलों का मंत्री।
भारत के मामलों का मंत्री, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट को भारत के शासन में सपोर्ट देने के लिए एक इंडिया काउंसिल बनाया गया था। इंडिया काउंसिल, जिसमें 15 मेंबर्स होते थे, 15 मेंबर्स होते थे। तो कुल मिलाकर हमने क्या देखा कि भारत के शासन का नया स्ट्रक्चर तैयार हो गया। इस स्ट्रक्चर के पश्चात हम आगे जिधर बढ़ने जा रहे हैं वह है 1861 का अधिनियम। 1861 का अधिनियम। 1861 के अधिनियम में क्या कहानी है? नंबर 1, विधायी परिषद में परिवर्तन। नंबर 2, कार्यकारी परिषद में परिवर्तन। विधायी परिषद में परिवर्तन और कार्यकारी परिषद में परिवर्तन। तो विधायी परिषद में जो परिवर्तन आया है उसका क्या मतलब है? विधायी परिषद के परिवर्तन का मतलब है कि 1853 ईस्वी की कहानी आप याद करिए, इसमें Governor General को एक लेजिस्लेटिव काउंसिल दिया गया था। उसके अंतर्गत यह प्रावधान किया गया था कि सारे के सारे सरकारी अधिकारी ही होंगे, ऑफिशियल मेंबर्स होंगे, ऑफिशियल मेंबर्स होंगे। All the people will be the official members, सरकार के अधिकारी। अब कह दिया गया कि ऐसा जरूरी नहीं है, गैर सरकारी लोग भी, यानी जो कभी सरकार में नौकरी नहीं किए हैं वो लोग भी इसमें सरकारी नौकरी किए बगैर भी काउंसिल के मेंबर हो सकते हैं। अब जब नॉन ऑफिशियल मेंबर्स इसके सदस्य होंगे, तो उसी रास्ते इंडियंस का द्वार भी खुल गया। Although the act is not specially clear, it has never made clear कि इंडिया के लोग भी इसमें शामिल होंगे, किंतु जब कह दिया गया कि सरकारी सदस्य का होना जरूरी नहीं है, तो गैर सरकारी सदस्यों के रास्ते अब कुछ भारतीय लोगों की भी नियुक्ति होने लगी। बाकी सब सिस्टम पहले जैसा ही है। पहले क्या था, सरकारी मात्र होंगे, अब सरकारी के इतर भी हो सकते हैं, तो उसी रास्ते इंडियन भी होने लगे। पहले दूसरी बात क्या उनसे थी, अपॉइंटेड बाय the government, तो अभी भी अपॉइंटेड है। तीसरी बात क्या थी, they will be advisory, वो सलाहकारी मात्र होंगे, अब भी सलाहकारी ही है। ठीक है, कुल मिलाकर इतना ही परिवर्तन आया है। आपसे कोई क्वेश्चन पूछेगा कि भारतीयों का द्वार कौन से एक्ट के रास्ते खुल गया, तो 1861 के रास्ते। कार्यकारी परिषद में क्या परिवर्तन आया? कार्यकारी परिषद के अंतर्गत परिवर्तन यह आया कि पोर्टफोलियो सिस्टम शुरू हो गया। पोर्टफोलियो सिस्टम का मतलब बस इतना समझिए कि पहले कार्यकारी परिषद के अंतर्गत जितने भी सदस्य हुआ करते थे वो सरकार को सभी मामलों में सलाह देते थे। अब यह कह दिया गया कि अलग अलग मामलों के अलग अलग मंत्री की तरह आप भूमिका निभाएंगे। मंत्री नाम नहीं दिया गया है, पार्षद हैं, लेकिन विभाग तय कर दिया गया। इस कारण काम करने की उनकी गुणवत्ता में वृद्धि होगी और जवाबदेहिता में भी। तो परफॉर्मेंस एंड अकाउंटेबिलिटी को इंश्योर करने के लिए पोर्टफोलियो सिस्टम लाया गया। ये दो बातें आपको समझ लेना है और इसी के साथ में 1861 के इंडिया काउंसिल एक्ट की तैयारी भी हमारी पूरी हो गई। अब हम किधर मुड़ेंगे? तो अब हमारा अध्ययन जाएगा ब्रिटिश गवर्नमेंट के दौरान प्रशासन।
इसमें समझना यह है कि हम प्रशासन को लेकर अधिकांशतया बातें पढ़ चुके हैं, <clears throat> क्योंकि Governor General के रास्ते हम प्रशासन तो पढ़ ही रहे थे, लेकिन किसी भी एक बुक में आपको ऑर्गेनाइज्ड तरीके से अन्य प्रशासनिक मामलों की जानकारी नहीं दी जाती है। तो मैं एक संक्षिप्त डिस्कशन के रास्ते टू the point आपको Administration से संबंधित जो भी प्रश्न पूछा जा सकता है उसे दिमाग में रखते हुए एक स्टोरी के रास्ते बुनियादी और प्रासंगिक तथ्यों को पढ़ाते हुए कंप्लीट कर दूंगा। अब देखो, हमारा प्रशासन यदि पढ़ना होगा हमको तो हम देखेंगे सेना, इसके बाद हम देखेंगे नौकरशाही, इसके बाद पुलिस, इसके बाद लॉ, फिर न्यायपालिका। इतने ही मामलों में हमारा ये टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा। अब देखिए आप, सेना के तहत क्वेश्चन बहुत कम पूछा जाएगा, तो आपको बस बुनियादी जानकारी लेना। ब्रिटिश गवर्नमेंट के खिलाफ सबसे पहली बार सैनिक विद्रोह लॉर्ड क्लाइव के काल में हुआ था, जिसे हम श्वेत क्रांति, श्वेत विद्रोह कहते हैं, सॉरी not क्रांति, श्वेत विद्रोह कहते हैं। इसके बाद भारतीयों ने ब्रिटिश सरकार के खिलाफ विद्रोह कई बार किया, भारतीय सैनिकों ने। भारतीय सैनिक का मतलब सरकार के ही वो सैनिक जो भारतीय मूल के थे। 57 का विद्रोह उन विद्रोहों में सबसे प्रचंड था, लेकिन पहला नहीं था। 57 के विद्रोह के बाद फिर सैनिकों ने विद्रोह प्रायः नहीं किया। <clears throat> सैनिकों के विद्रोह का पहला प्रमाण आपको नजर आने को है नौसैनिक विद्रोह में 1946 में। 57 के बाद 46 में बीच में एक और आपको विद्रोह जैसा कुछ नजर आने को है, वो ये कि जब द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जापानियों से लड़ती हुई भारतीय सेना के लगभग 40,000 सैनिक गिरफ्तार कर लिए गए, तो उन्हीं के बीच में से इंडियन नेशनल आर्मी का गठन हुआ था और उस इंडियन नेशनल आर्मी ने ब्रिटिश सत्ता को पलटकर हिंदुस्तान को आजाद करने का प्रयास किया था। तो इसे आप चाहें तो विद्रोह का नाम दे दें। ऑफिशियली ये आपसे नहीं पूछा जाएगा कि विद्रोह है कि नहीं है, बस ये है कि 57 के विद्रोह के पहले तक सैनिकों का विद्रोह बार बार होता रहता था, उसके बाद सैनिकों का विद्रोह न के बराबर है। तब हुआ जब हिंदुस्तान आजादी के द्वार पर खड़ा था। ठीक है, बल्कि एक बात और जान लीजिए कि जब नौसैनिक विद्रोह हुआ तो उसके ठीक अगले दिन ब्रिटिश सरकार ने कैबिनेट मिशन को भारत में भेजने की घोषणा किया, जिसके तहत यह बात कही गई थी कि हम भारत को आजाद कर देंगे। तो 57 के विद्रोह के बाद का विद्रोह पहला विद्रोह नौसैनिक विद्रोह है और उस विद्रोह के अगले दिन हिंदुस्तान को आजाद करने की घोषणा सरकार को करना पड़ा था। हो गया। अब सेना के मामले में नस्लीय भेद की कहानी मैं पीछे बता चुका हूं। नस्लीय भेद, इसमें क्या कहा गया था कि सूबेदार से ऊंचा बड़ा पद किसी भारतीय को नहीं मिलेगा। मैंने बताया था कि एक मान्यता चलती थी कि भारतीय लोग भले हैदर अली के बराबर योग्य हो, 30 साल की सेवा कर चुका हो, और सूबेदार से ज्यादा ऊंचे बड़े पद तक नहीं जा सकता। भारतीय लोगों की नियुक्ति डायरेक्ट कमीशन्ड पद पर प्रथम विश्व युद्ध के पहले तक नहीं होती थी। 1914 में प्रथम विश्व युद्ध की शुरुआत हुई थी, उसके पहले तक भारतीयों की कमीशन्ड पोस्ट पर नियुक्ति नहीं हुई। सिविल Administration का भेद खत्म कर दिया गया था, लेकिन मिलिट्री के अंदर वह भेद जिंदा रहा था। फिर सेना से संबंधित एक दूसरा फैक्ट एक है सेंडहर्स्ट कमीशन। बस इतना ही। सेंडहर्स्ट कमीशन का संबंध किससे था? तो मिलिट्री रिफॉर्म से। बेसिकली जब आप 20th century के दौर में जाएंगे तो आपको बहुत तरह के कार्यों में सुधार हेतु आयोगों के गठन की कहानी नजर आएगी। लेबर मुद्दे पर, फाइनेंस के मुद्दे पर, बैंकिंग के मुद्दे पे, इंडस्ट्री के मुद्दे पे, मिलिट्री के मुद्दे पे, ब्यूरोक्रेसी के मुद्दे पर, पुलिस के मुद्दे पर, एजुकेशन के मुद्दे पर। तो इन सारे से संबंधित जो प्रोमिनेंट कमीशंस हैं उस पर क्वेश्चन पूछने का एक बहुत ही पॉपुलर ट्रेंड है।
लेकिन क्वेश्चन बहुत सिंपल पूछा जाता है, कमीशन का नाम और उसका विषय, जिनकी अध्यक्षता में कमीशन बनाया गया है, एक उनका नाम और दूसरी तरफ उनका विषय। यदि कोई कमीशन बहुत प्रोमिनेंट है तब फिर उस कमीशन के द्वारा की जाने वाली अनुशंसा, अन्यथा सैंडहर्स्ट कमीशन मिलिट्री, इस तरीके से। तो आपको बस इतना ही कि सैंडहर्स्ट कमीशन मिलिट्री में सुधार के लिए गठित किया गया था। इससे आगे आपको इस विषय में नहीं पढ़ना। अब नौकरशाही, ये थोड़ा बड़ा है। नौकरशाही से पहले हम पुलिस को देख लेते हैं। पुलिस के बारे में आपको मैं पीछे बता चुका हूं कि लॉर्ड कॉर्नवालिस बेसिकली इंडिया में पुलिस सिस्टम का जनक है। लॉर्ड कॉर्नवालिस, उसी ने इंडियन पुलिस सिस्टम को इंडिया में स्टैब्लिश किया। इंडियन पुलिस सर्विसेज की शुरुआत भी उसी ने किया था, थाना चौकी की शुरुआत उसी ने किया था। उसके बाद फिर अगले लेवल पर जब चलते हैं तो आईपीसी आया, आईपीसी 1860 का। इसके बाद इंडियन पुलिस सिस्टम ज्यादा ऑर्गेनाइज्ड हो गया। इसके पश्चात अगला नाम आता है कर्जन का। कर्जन के समय में एक आयोग का गठन किया गया था, फ्रेजर कमीशन, फ्रेजर आयोग। इसी आयोग की अनुशंसा के आधार पर राज्यों में सीआईडी का गठन हुआ। सीआईडी, प्रत्येक राज्य में सीआईडी आपको नजर आता है। इसकी शुरुआत कर्जन के काल में फ्रेजर कमीशन की अनुशंसा के आधार पर हुई थी। पुलिस को लेकर बस आपको इतनी जानकारी ही लेना है। लॉ के तहत आपको सिर्फ और सिर्फ आईपीसी को जानना है, बाकी तमाम CPC, CrPC, contract act, evidence act, ये सब आपके पाठ्यक्रम का हिस्सा नहीं, सिर्फ आईपीसी जानिएगा, क्योंकि आईपीसी ऑलरेडी मैं बता चुका हूं, तो हम इसे समाप्त मानते हैं। अब हमारे लिए क्या बच गया? न्यायपालिका का मुद्दा और नौकरशाही का मुद्दा। न्यायपालिका और नौकरशाही की ओर बढ़ने के क्रम में हम लोग सबसे पहले बढ़ते हैं अब नौकरशाही की ओर।
नौकरशाही। नौकरशाही में भी कुछ बातें पीछे की। पहला पॉइंट, कलेक्टर के पद का गठन कौन किया था? पीछे की कक्षा यदि आपने ली है तो आपको मालूम है, नौकरशाही के तहत कलेक्टर के पद को गठित किया था वॉरेन हेस्टिंग्स ने। वॉरेन हेस्टिंग्स ने। इसके बाद इंडिया के नौकरशाही का वास्तविक संस्थापक किसे माना जाता है? तो लॉर्ड कॉर्नवालिस को। आप पीछे पड़ चुके हैं। इसके बाद अगला मुद्दा कि हिंदुस्तान में कमिश्नरेट का सिस्टम कब शुरू किया गया? लॉर्ड विलियम बेंटिक के द्वारा। इसके बाद अगला पॉइंट, नस्लीय भेद को कौन से अधिनियम के माध्यम से नकारा गया? 1833 के अधिनियम के अंतर्गत रेगुलेशन 87 के द्वारा। आपको याद हो कि जब मैंने सती प्रथा बताया था तो उसमें रेगुलेशन 17 बताया था, आप वो भी याद रखिएगा और ये रेगुलेशन 87 याद रखिएगा। इसके पश्चात अब ये देखना है कि क्या हिंदुस्तान में इसके पश्चात बड़ी संख्या में भारतीय लोगों की नियुक्तियां होने लगी थी? तो नो। पहला भारतीय जो ब्यूरोक्रेसी में आईसीएस के तहत नियुक्ति प्राप्त कर सका उस आदमी का नाम क्या है? सत्येंद्रनाथ टैगोर। ये रविन्द्रनाथ टैगोर के बड़े भाई देवेंद्रनाथ टैगोर के बेटा थे। महाराष्ट्र में ज्यादातर इन्होंने अपनी नौकरी किया। जब अंत में यह सेवानिवृत्त हो रहे थे तो यह जज के पद से सेवानिवृत्त हुए थे। सत्येंद्रनाथ टैगोर 1862 ईस्वी में इस सेवा के लिए चयनित हुए। इसके पहले हिंदुस्तान में कोई आदमी नहीं चयनित हो सका। यह भी तब चयनित हुए जबकि 1853 ईस्वी में नियुक्तियों के लिए प्रतियोगिता परीक्षा की व्यवस्था शुरू हुई थी। अब एक अगला मुद्दा कि हिंदुस्तान में नौकरशाही के अंदर भारतीय लोगों की भागीदारी कम क्यों रही? इसलिए क्योंकि प्रतियोगिता परीक्षा का आयोजन लंदन में होता था, पाठ्यक्रम अंग्रेजों के अनुकूल था और नियुक्तियों के लिए अपर लिमिट एज, अधिकतम आयु सीमा, एक दफा तो लॉर्ड लिटन के काल में घटते घटते 19 साल तक कर दी गई थी। तो ऐसे में भारतीयों की नियुक्ति लगभग असंभव थी, कुछ बिरले पुरुष ही नियुक्ति प्राप्त कर पाते थे। इसी वजह से 19th century का जब लास्ट फेज आता है तो उस दौर तक देखिएगा कि भारतीयों की भागीदारी कितनी है प्रशासन में, तो 5% मात्र। The number is not important कि you have to remember कि 5% की 4% की 6%, बस इतना है कि आपके सामने क्वेश्चन में इस तरह से डाल दिया जाएगा कि भारतीयों की भागीदारी 20% के आसपास थी, भारतीयों की भागीदारी 1% से भी कम थी। तो ऐसे में आपको बस एक अंदाजा लगाना है कि 5% के आसपास थी। अब आपको एक बात समझना पड़ेगा कि ये वो दौर है कि जब हम 19वीं शताब्दी के अंत में जाते हैं तो राष्ट्रीय आंदोलन इंडिया में शुरू हो चुका था। इस राष्ट्रीय आंदोलन के दबाव के कारण अब सरकार को सुधार के लिए बाध्य होना पड़ रहा था। तो भारत के शासन में भारतीयों की भागीदारी को बढ़ाने के लिए राष्ट्रवादी डिमांड तो कर ही रहे थे, उसी दबाव में सरकार भी इस दिशा में सुधार करने के लिए तैयार हो रही थी। एक कारण यह है राष्ट्रवादियों का दबाव, एक दूसरा कारण भी है। प्रथम विश्व युद्ध के दौरान बड़ी संख्या में अंग्रेज लोग मर गए, युवा मरे, अधिकारी मरे, सैनिक अधिकारी मरे। तो उसके बाद इंग्लैंड में भी सर्विस करने वाले लोगों की थोड़ी कमी हो गई थी, तो कुछ इंग्लैंड के लोग इंडिया की ओर आने के बजाय लंदन में ही रहकर नौकरी करने को वरीयता देते थे, क्योंकि लंदन की भी जरूरत थी, तो इसलिए भारत की ओर आने वाले की संख्या भी थोड़ी घट गई थी। एक और बात, उस समय तक राष्ट्रीय आंदोलन चूंकि मजबूत हो गया था, तो अब भारत में शासन चलाने वाले अंग्रेज अधिकारियों के लिए पहले के जैसे खुली छूट भी नहीं थी कि अब वो भारतीयों के साथ में बहुत ही मैल ट्रीटमेंट कर दें, blacks and dogs are not allowed type का बिहेवियर कर दें।
उनके साथ में ज्यादतियां बरतें, क्योंकि उस समय तक हिंदुस्तानी राष्ट्रीय आंदोलन मजबूत हो चुका था। हिंदुस्तानी लोग बड़े बड़े पदों पर पहुंचने लगे थे, हिंदुस्तानी मंत्री तक बनने लगे थे। तो ऐसी स्थिति में बहुत सारे अंग्रेज जो भारत पहले आने में इंटरेस्टेड रहते थे, अब इंटरेस्टेड नहीं है, because कि now they will have to salute the Indians also. इस वजह से भारतीयों के शासन के अंदर भारतीयों की भागीदारी बढ़ने लगी। इस बढ़ती हुई भागीदारी को प्रमोट करने की दिशा में कुछ आयोग वगैरह का गठन हुआ है, आप उसे समझिए। एक है इस्लिंगटन आयोग। इस्लिंगटन आयोग ने यह अनुशंसा किया था कि 25% भारतीय हों, 25% पदों पर भारतीयों की नियुक्ति होनी चाहिए। इस्लिंगटन कमीशन का नाम याद रखिएगा, 25% वगैरह तो आपको नहीं पूछा जाएगा, लेकिन इस्लिंगटन कमीशन किसके लिए? तो Administration से संबंधित सुधार में सुझाव देने हेतु एक आयोग। अब अगला मुद्दा है कि इसके बाद 1919 ईस्वी का एक अधिनियम आया है, उस अधिनियम को हम बाद में पढ़ेंगे, लेकिन 1919 में अधिनियम के तहत कह दिया गया कि इंग्लैंड की सरकार अब भारतीय शासन में 30% भारतीयों को शामिल करेगी, इसीलिए इनके 25% की अनुशंसा का कोई खास महत्व नहीं रहा। 30% की बात 1919 के अधिनियम में कर दी गई। इसके ठीक बाद ब्रिटिश गवर्नमेंट ने एक और आयोग बनाया, Lee commission. Lee commission, Lee commission इसके ठीक बाद बनाना पड़ गया 1924 तक ही आते आते। ऐसा क्यों? क्योंकि मैंने बताया ना कुछ देर पहले कि अब अंग्रेज हिंदुस्तान में आने में इंटरेस्टेड नहीं थे। उन्हें लगा कि हमें ज्यादा से ज्यादा संख्या में भारतीयों को शासन में शरीक करना चाहिए। एक और बात है कि उन्हें अंग्रेजों पे पैसा ज्यादा खर्च करने में भी दिक्कत हो रही थी, क्योंकि अंग्रेज अधिकारी लोग जब हिंदुस्तान आते थे तो नेचुरली उन्हें ज्यादा वेतन मिलता था। They were highly paid people. और उस समय वर्ल्ड वॉर के बाद से हिंदुस्तानी अर्थव्यवस्था भी गड़बड़ा गई थी, तो सरकार को लग रहा था कि चलो थोड़ा कम खर्चे वाला सिस्टम हम अपना लें। तो एक कारण ये भी है। क्या क्या कारण है, कारणों को दिमाग में रखना है। नंबर 1, राष्ट्रवादी दबाव। नंबर 2, आर्थिक दबाव। नंबर 3, इंग्लैंड में जनसंख्या की कमी के कारण अधिकारी अब इंग्लैंड में सेवा करना चाहते थे। नंबर 4, भारत में राष्ट्रवाद के बढ़ जाने, बड़े बड़े पदों पर भारतीयों की नियुक्ति हो जाने, भारतीयों के मंत्री आदि बन जाने के कारण अब अंग्रेजों को लगता था कि इंडिया में जाकर वो मजा नहीं है जो पहले आता था। इन चार वजहों से भारत में अंग्रेज आ ही कम रहे थे, तो ज्यादातर भारतीयों की भागीदारी को सुनिश्चित करने के लिए फिर से एक आयोग का गठन किया गया। ली कमीशन ने कहा कि 40% भारतीय होने चाहिए और 40% अंग्रेज। अब आप कहिएगा कि 40% भारतीय 40% अंग्रेज, तो फिर शेष 20 कहां से आएंगे? 40 प्लस 40 प्लस 20 का एक फिगर आएगा। 40 भारतीय, 40 अंग्रेज और 20 पीसीएस के प्रमोशन से। लॉर्ड डफरिन के समय में प्रोविंशियल सिविल सर्विसेज की शुरुआत हुई थी। लॉर्ड डफरिन के समय प्रोविंशियल सिविल सर्विसेज की शुरुआत हुई थी और इसी के प्रमोटी ऑफिसर्स के बीच में से 20% सीटों को भरने की बात कही गई। अब उसमें तो अंग्रेज होते नहीं थे, उसमें तो भारतीय ही होते थे, तो वर्चुअली भारतीयों की संख्या 60% हो जाएगी। धीरे धीरे देखिएगा कि भारत के नौकरशाही में भारतीयों की भागीदारी डोमिनेंट लेवल तक बढ़ती चली गई। इसी बिंदु पर आकर हमें इसे रोक देना है, बस एक एडिशनल पॉइंट के साथ कि 1925 तक आते आते हिंदुस्तान में भी सिविल सेवा के लिए, उस समय सिविल सेवा नहीं कहा जाता था, उसे उस समय इंपीरियल सेवा कहा जाता था, तो साम्राज्यवादी सेवा के लिए, साम्राज्यिक सेवा के लिए, इंपीरियल सर्विसेज के लिए अपॉइंटमेंट हेतु प्रतियोगिता परीक्षा की शुरुआत भारत में भी हो गई और इसकी शुरुआत हुई थी इलाहाबाद से, राइट। अब हम चलते हैं न्यायिक रिफॉर्म की ओर। न्यायिक रिफॉर्म के तहत सबसे पहले 17th century में मेयर कोर्ट आया था।
इसमें डेट नहीं पूछा जाना चाहिए तो मैं इसे छोड़ देता हूं, बस इसी रूप में मेयर कोर्ट पहली बार। उसके बाद 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट, इसी के रास्ते आया था Supreme Court of Calcutta, Madras, Bombay, तीनों राज्यों में बन गया था। इसके बाद फिर दीवानी और निजामत के कोर्ट्स बने थे वॉरेन हेस्टिंग्स के काल में। याद है पीछे के क्लास में दीवानी और निजामत के कोर्ट्स बने हैं जिला और प्रांत स्तर पे। प्रांतीय स्तर पर इसे हम सदर दीवानी और सदर निजामत कहते थे, सदर दीवानी और सदर निजामत कहते थे। और यदि कोई वित्तीय मामला है जो सदर दीवानी के निर्णय से संतुष्ट नहीं कर पा रहा है, सॉरी, यदि कोई वित्तीय मामला है और संबंधित पार्टी सदर दीवानी के निर्णय से संतुष्ट नहीं है तो वह अपील कर सकता है इंग्लैंड के प्रिवी काउंसिल के पास, प्रिवी काउंसिल के पास। कुल मिलाकर हमारी कहानी यह रही कि 18th century के लास्ट तक हमारा जुडिशियल स्ट्रक्चर ऐसा ही था। थोड़ा सा संशोधन किया था लॉर्ड कॉर्नवालिस ने, तो मैं उसकी कहानी पीछे समझा चुका हूं। लॉर्ड कॉर्नवालिस से कहानी को हम आगे बढ़ा देते हैं तो हम 19th century के जुडिशियल रिफॉर्म की ओर चलते हैं। 19th century के जुडिशियल रिफॉर्म की ओर हमें कौन सी कहानी नजर आने को है? 19th century का जो जुडिशियल रिफॉर्म है, उस रिफॉर्म के तहत आप यदि लॉर्ड विलियम बेंटिक के काल में जाएंगे तो वहां पर नजर आने को है लॉ कमीशन। इसके तहत विधि के संहिताकरण की शुरुआत हुई थी।
इसके बाद 1853 में, ये था 1833, 1853 में सेकंड लॉ कमीशन। आपने फिर देखा कि 1860 तक आते आते आपका आईपीसी तैयार हो गया। स्ट्रक्चर के स्तर पर देखते हैं कि 1861 में 1861 में एक हाई कोर्ट एक्ट आया, हाई कोर्ट एक्ट। इसके तहत मद्रास, बॉम्बे और कलकत्ता में हाई कोर्ट की स्थापना हुई। हाई कोर्ट की स्थापना जब हम पढ़ते हैं तो हमें यह देखना है कि उस हाई कोर्ट के अंदर किनको किनको मर्ज किया गया। यही क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। हाई कोर्ट के अंदर किनको किनको मर्ज किया गया? सदर दीवानी, सदर निजामत और सुप्रीम कोर्ट को। So it is a case of laughter कि सुप्रीम कोर्ट का मर्जर हुआ हाई कोर्ट में। आप जानते हैं वो Supreme Court of Calcutta, Madras and Bombay है। वो सुप्रीम कोर्ट कोई सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया नहीं था, और ये बन गया हाई कोर्ट। अब इसके बाद 19th century के जुडिशरी से संबंधित एक रिफॉर्म और पढ़ना है, वो क्या है? तो आप देखोगे कि लॉर्ड रिपन के समय में एक कहानी हुई है। लॉर्ड रिपन 1880 से 84 तक Governor General रहा। तो लॉर्ड रिपन के समय में एक भारतीय जज मिस्टर लाल बिहारी गुप्ता हुए थे। उन्हें सेशन जज बनने का मौका मिला। लाल बिहारी जी को इस बात से शिकायत हुई कि जब वो सेशन जज बन गए और उनके इलाके में रहने वाले अंग्रेजों के मुकदमे की सुनवाई करने का हक उन्हें नहीं दिया जाता था। नियम यही था कि अंग्रेज के मुकदमे की सुनवाई भारतीय नहीं कर सकते थे।
यह भेदभाव था। भेदभाव को समझने के क्रम में हमें एक चरण और नीचे उतरना चाहिए। 1827-28 के दौर में ब्रिटिश हुकूमत ने एक अधिनियम पास कराने का प्रयास किया था जिसको जूरी बिल कहते हैं। जूरी बिल, उसमें उन्होंने यह प्रावधान किया था कि भारत के ईसाई हो चुके हुए लोग, धर्मांतरण की कोशिश भी तो कर रहे थे ना वो, जो लोग ईसाई हो गए हैं वो भारत के हिंदू और मुसलमान के मुकदमे की सुनवाई तो कर सकते हैं, लेकिन हिंदू या मुसलमान भारतीय ईसाई के मुकदमे की सुनवाई नहीं कर सकते। तो दो लेवल का आपको भेद नजर आएगा। नंबर एक, अंग्रेज के मुकदमे की सुनवाई भारतीय नहीं कर सकते। नंबर दो, ईसाई के मुकदमे की सुनवाई हिंदू या मुसलमान नहीं कर सकते। हालांकि बाद में जब विरोध हुआ राजा राम मोहन राय वगैरह के द्वारा, तो गवर्नमेंट को इससे पीछे हटना पड़ा। तो अब इधर चल के देखें, हां एक बात याद रखिएगा कि जूरी बिल पे क्वेश्चन आ चुका है। अब जो मैं बताने जा रहा हूं अगला क्वेश्चन उसके ऊपर आ सकता है। वो क्या है? तो इल्बर्ट बिल, बहुत फेमस कहानी है, इल्बर्ट विधेयक। इसका मामला यह है कि लाल बिहारी गुप्ता जी ने Governor General से कंप्लेन किया कि हमारे साथ यह भेदभाव बरता जाता है, इससे दूर किया जाए। Governor General ने अपने कार्यकारी परिषद के विधि के मामलों को देखने वाले सदस्य मिस्टर इल्बर्ट को बोला कि आप इससे संबंधित रिपोर्ट तैयार करिए, ड्राफ्ट ऑफ लेजिस्लेशन तैयार करिए। इसीलिए इसे इल्बर्ट विधेयक कहते हैं। Who was Ilbert? Governor General के कार्यकारी परिषद के अंदर विधि के मामलों का एक सदस्य, विधि के मामलों का सदस्य Governor General के परिषद में 1833 से शामिल किए जाने लगे थे। पहला विधि सदस्य कौन था? Lord Macaulay. Ilbert विधेयक में इल्बर्ट कौन है? विधि सदस्य। अब हम ये देखते हैं कि इल्बर्ट ने क्या कहा। एक लाइन में इल्बर्ट ने कहा कि भारतीय जजों के कोर्ट में भी अंग्रेजों के मुकदमे आ सकते हैं और वो इनके मुकदमे की सुनवाई कर सकते हैं।
लेकिन बात यहां रुकी नहीं। बहुत बड़े पैमाने पर अंग्रेजों ने भारत सहित इंग्लैंड में विरोध करना शुरू कर दिया और अंतोगत्वा विरोध की स्थिति में एक संशोधन करना पड़ गया। संशोधन के तहत क्या प्रावधान हुआ कि यदि किसी अंग्रेज के मुकदमे की सुनवाई किसी भारतीय ने किया और उसके निर्णय से वह अंग्रेज असंतुष्ट है तो वह अपील की मांग कर सकता है और किसके द्वारा केस की अगली सुनवाई की मांग कर सकता है, तो एक जूरी के माध्यम से। ऐसा जूरी जिसमें कि कम से कम आधे सदस्य अंग्रेज या अमेरिकन होंगे, मतलब कि कुल मिलाकर अंग्रेज होंगे। यह संशोधन करना पड़ा। इस क्रम में एक बात याद रखिएगा कि उस समय का Governor General लॉर्ड रिपन सहज नहीं था इस विधेयक को वापस लेने के लिए, जबकि इंग्लैंड की सरकार ने उसके ऊपर दबाव बनाया था कि जब इतना विरोध हो रहा है अंग्रेजों का इस विधेयक को लेकर तो आप विड्रॉ कर लीजिए। बेसिकली अंग्रेजों को एक बात समझ में आ रही थी कि भारतीय जज हमारे केस की सुनवाई करे तो इसमें दो बातें हो जाएंगी। नंबर एक कि हमारी प्रभुता का क्या होगा, और नंबर दो उनका कहना था कि भारतीय तो हमारे प्रति पूर्वाग्रही हैं, हमारे ऊपर आरोप लगेगा तो वो हमें दंड दे ही देगा। इस क्रम में उनके नस्ल भेद के इस चरित्र को समझिए। वो कहते थे कि अंग्रेज न्याय प्रिय लोग होते हैं, उनके कोर्ट में यदि भारतीय के मुकदमे की सुनवाई होगी तो they will do the justice, while Indians cannot do the justice. भारतीय लोग न्याय नहीं कर सकते क्योंकि ये तो पक्षपाती होते हैं, पूर्वाग्रही होते हैं। ये तो ऊपर की बातें हैं, असल कहानी अंदर की क्या है। उन्हें मालूम है कि हिंदुस्तानी लोग हमारे भाग्य का फैसला करेगा तो फिर हमारी प्रभुता का क्या होगा। कुल मिलाकर उनके नस्लभेद की बड़ी ही सशक्त अभिव्यक्ति हो गई इस विरोध के माध्यम से। Governor General पर दबाव डाला गया, Governor General विड्रॉ करने से मना कर दिया। फिर अंत में समझौता हुआ जिसके तहत यही बात कही गई कि चलो सुनवाई कराई तो दे दो, लेकिन जूरी के माध्यम से फिर से सुनवाई की जाएगी। तो एक तरीके से अधिकार एक हाथ से दिया गया, दूसरे हाथ से ले लिया गया। यहां पर एक ध्यान रखने लायक बात यह है कि जब हम लोग पढ़ेंगे लॉर्ड रिपन के बारे में तो पता चलेगा कि लॉर्ड रिपन आगे चलकर इस्तीफा दे दिया है, भारत से इस्तीफा दे के चला गया था, लेकिन उसके इस्तीफा देने का कारण ये नहीं था, कम से कम क्या था उसकी चर्चा बाद में। अब 19th century में जुडिशरी से संबंधित हमारी कहानी हो जाती है। अब हमें जुडिशरी की कहानी को लेकर चलना है 20वीं शताब्दी में। हाई कोर्ट एक्ट हमने कर लिया है। जब हाई कोर्ट एक्ट कर लिया है तो अब हमारे सामने आता है 1935 का फेडरल कोर्ट। यही ब्रिटिश सरकार के दौर में किया जाने वाला जुडिशरी से संबंधित अंतिम सुधार है। असल कहानी यह है कि 1935 का अधिनियम जो अभी हम नहीं पढ़ने जा रहे हैं, उसमें एक छोटा सा पॉइंट है जो हम अभी बताएंगे कि अधिनियम ने भारत में संघीय शासन की व्यवस्था किया था। संघीय शासन में क्या होता है? संविधान के तहत शासन की शक्तियों को केंद्र और प्रांत में बांट दिया जाता है। 1935 के अधिनियम में यही विभाजन कर दिया गया। अब विभाजन जब हो गया तो फिर केंद्र और प्रांत के बीच में मतभेद भी हो सकता है, कभी कभी अपने अपने अधिकारों के दायरे का अतिक्रमण भी वो कर सकते हैं। तो मतभेद की स्थिति में विवाद का समाधान कौन करेगा? विवाद का समाधान करने का हक हाई कोर्ट्स के पास में नहीं रहना चाहिए, इसीलिए फेडरल कोर्ट के गठन की अनुशंसा की गई और इसी 1935 के अधिनियम के आधार पर हिंदुस्तान में फेडरल कोर्ट का गठन हो गया। फेडरल कोर्ट इंडिया में ब्रिटिश सरकार के दौरान गठित सबसे हाईएस्ट कोर्ट बना। लेकिन ध्यान रखिएगा, वो फेडरल कोर्ट था, सुप्रीम कोर्ट नहीं था। सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया का गठन हमारे संविधान के मुताबिक किया गया है। इसका गठन ब्रिटिश हुकूमत के दौरान कभी नहीं हुआ था। आज के क्लास में हमने Administration का मामला अपना कंप्लीट कर लिया और यहीं पर हमारी कक्षा आज रुक जाएगी। Thank you very much.